जल्द ही देश में राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है और ये जो पूरी घटना है, ये घटना इस वजह से विवादों में बनी हुई है कि देश के प्रधानमंत्री इस मंदिर का उद्घाटन कर रहे हैं। ऐसा ही एक और मंदिर है, मंदिर है गुजरात में, जो इसी तरह के विवादों से घिर गया था जब भारत के पहले राष्ट्रपति की ओर से उस मंदिर का उद्घाटन किया गया था। उस मंदिर का नाम है somnath मंदिर। तो आज इस वीडियो में हम somnath मंदिर से जुड़े जो तमाम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उन पर डिस्कशन करेंगे, उसके इतिहास पर बात करेंगे, उसकी वास्तुकला, उसके आर्किटेक्चर को भी समझने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS चैनल की इस नए वीडियो में। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा पर एक बार चर्चा कर लेते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हमने न्यूज यानी खबर की बात की। खबर को जानने के बाद हम somnath मंदिर के इतिहास पर बात करेंगे, इसके बाद इसकी वास्तुकला को देखेंगे और उसके बाद उसके कुछ मैप्स हैं जिन मैप्स को समझने की कोशिश करेंगे और अंत में एक प्रश्न पर भी बात होगी। प्रश्न जो है वो, अ, प्रीलिम्स का है और आप कमेंट बॉक्स में इस प्रश्न का जवाब दे सकते हैं। इसके अलावा ये जो पूरा टॉपिक है वो जीएस पेपर वन से जुड़ा हुआ है और आप इसे मंदिर वास्तुकला यानी कि टेम्पल आर्किटेक्चर के खंड से जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये है कि इस गणतंत्र दिवस के अवसर पर दृष्टि संस्थान की ओर से हमारे जो तमाम साथी हैं उन्हें एक उपहार दिया जा रहा है। और उपहार ये है कि हमारे जो तमाम पेन ड्राइव कोर्सेज हैं, तमाम ऑनलाइन कोर्सेज हैं और जो टेस्ट सीरीज हैं उन पर आपको बीस से पचास प्रतिशत तक की छूट मिल सकती है। और ये जो छूट है ये आपका इक्कीस से पच्चीस जनवरी तक के लिए लागू रहने वाली है। तो हमारे जो तमाम कोर्सेज हैं उन पर ये छूट आपको दिखाई दे जाएगी और अगर आप इस छूट का लाभ उठाना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर्स पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिखाई देगा, उस लिंक पर अपने आप को एनरोल करके आप इस पूरी योजना का, इस पूरे, अ, उपहार का फायदा उठा सकते हैं। चलिए ये तो हुई हमारे काम की बात। अब हम आगे बढ़ते हैं और somnath मंदिर के इतिहास की बात करते हैं। ये जो मंदिर है ये आपका गुजरात के वेरावल में मौजूद है और एक महत्वपूर्ण हिंदू तीर्थ स्थल माना जाता है, यानी कि हिंदू धर्म के लिहाज से ये जो पूरा मंदिर है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो धार्मिक मान्यताएं ये कहती हैं कि ये जो somnath मंदिर है ये हमारे प्रथम आदि ज्योतिर्लिंगम श्री somnath महादेव का पवित्र स्थान है, यानी कि यहाँ पर हमारे पहले ज्योतिर्लिंगम मौजूद हैं। अगर आप बात करें कुल ज्योतिर्लिंगम की तो भारत में तकरीबन बारह ज्योतिर्लिंगम मौजूद हैं, तो ये उनमें से पहले हैं। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि जो पूरा स्थान है यहाँ पर भगवान कृष्ण ने अपनी अंतिम यात्रा को पूरा किया था। तो ये इस पूरे, अ, पूरे स्थान को लेकर के धार्मिक मान्यताओं की बात हुई। इसके अलावा इस मंदिर का जिक्र आपको ऋग्वेद में भी दिखाई दे जाएगा। इसके अलावा ये जगह जहां पर मौजूद है उसे त्रिवेणी संगम भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर तीन नदियों का संगम होता था। पहली नदी इसमें कपिला है, हिरण है और सरस्वती है। तो इन तीन न-, नदियों का जो संगम था वो यहाँ पर देखने को मिलता है।
इसके अलावा अगर आप ऐतिहासिक वृत्तांतों की बात करें, ऐतिहासिक दस्तावेजों की बात करें, तो इतिहास से हमें ये पता चलता है कि जो मंदिर है इसको कई आक्रमण झेलने पड़े, कई बार ये नष्ट किया गया, कई बार इसमें लूटपाट की गई और सबसे ज्यादा जो नुकसान हुआ वो 1026 ईस्वी में जब महमूद गजनी ने इस पर हमला किया था, तो उस हमले की वजह से somnath मंदिर पर बहुत ज्यादा नुकसान हुआ था और बहुत ज्यादा लूटपाट यहाँ पर की गई थी। इसके अलावा अलाउद्दीन खिलजी के जो सेनापति थे अफजल खान, वो उन्होंने भी somnath मंदिर को लूटा। इसके अलावा अगर आप देखें औरंगजेब ने भी somnath मंदिर को तोड़वाना, तोड़वाने की कोशिश की, तोड़वाया भी। इसके अलावा अगर समग्र तौर पर आप बात करें तो कहा जाता है कि somnath मंदिर को कुल 17 बार विध्वंस किया गया, इसके साथ सत-, 17 बार इसको लूटा गया, 17 बार इसको नष्ट किया गया। तो ये इस पूरे मंदिर का इतिहास हुआ, हमने इसके इतिहास को समझा। अब एक बार इसकी वास्तुकला को देखते हैं कि यहाँ पर आर्किटेक्चर के लिहाज से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मौजूद हैं। तो अगर आप मंदिर की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको समृद्ध और जटिल नक्काशी दिखाई देगी। यहाँ पर जो नक्काशी की गई है वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। अभी हम तस्वीरों में देखेंगे कि कितनी ज्यादा कॉम्प्लेक्स यहाँ पर नक्काशी की गई है। इसके अलावा जो पूरा मंदिर है वो 7 मंजिला इमारत है, 7 मंजिल की बिल्डिंग है और इसकी जो ऊंचाई है वो तकरीबन 155 मीटर के आसपास है। इसके अलावा अगर आप आर्किटेक्चर शैली की बात करें, स्टाइल की बात करें, तो ये मंदिर मुख्य तौर पर चालुक्य वास्तुशिल्प पैटर्न में बनाया गया है, चालुक्य, अ, स्टाइल में बनाया गया है। इसके अलावा मंदिर की जो अवस्थिति है, जो लोकेशन है, वो अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। इंपॉर्टेंट इस वजह से है क्योंकि जो somnath का समुद्र तट है, उस तट से अंटार्कटिका के बीच में कोई भी जमीन का टुकड़ा मौजूद नहीं है, यानी कि वहां से अंटार्कटिका तक लेकर केवल पानी ही पानी मौजूद है। तो इस वजह से इसकी लोकेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका जिक्र आपको भारत के जो भारतीय संस्कृति की जो पुरानी किताबें हैं, जो पुराण है, वहां पर भी आपको इसका जिक्र जो है दिखाई दे जाएगा। इसके अलावा मंदिर का शिखर जो है वहां पर एक कलश मौजूद है और कलश का जो वजन है वो 10 टन के आसपास है। आंतरिक हिस्से की अगर आप बात करें तो आंतरिक हिस्से में मंदिर का जो अंदर वाला हिस्सा है वहां पर आपको सबसे पहले गर्भगृह दिखाई देगा जहां पर ज्योतिर्लिंगम मौजूद है। इसके अलावा सभा मंडप दिखाई देगा जहां पर सभी लोग एकत्रित होते थे। इसके अलावा नृत्य मंडप दिखाई देगा जहां पर भगवान के सम्मान में नृत्य किया जाता था। इसके अलावा अगर आप छत की बात करें तो छत जो है वो लैंडस्टोन से निर्मित है और छत पर आपको जलरंग पेंटिंग से सुसज्जित दिखाई दे जाएगी। तो ये पूरा समग्र तौर पर somnath जो मंदिर है उसकी आर्किटेक्चर की हमने बात की, ये हमने उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को समझा। अब एक बार तस्वीरों में देख लेते हैं। तो ये पूरा मंदिर है, पूरे मंदिर की आप नक्काशी देखेंगे तो बहुत जटिल नक्काशी आपको दिखाई देगी और यहाँ पर ऊपर कलश मौजूद है और यहाँ पर है ये हिस्सा जो है वो गर्भगृह का हिस्सा है और यहाँ पर आपको एक एक झंडा भी दिखाई दे जाएगा। तो ये मैप हुआ। इसके अलावा यहाँ पर भी दूसरी तस्वीर में आप देखेंगे तो कितनी जटिल नक्काशी यहाँ पर आपको दिखाई देगी, कितनी जटिलता से कॉम्प्लेक्स तरीके से यहाँ पर काम किया गया है। इसके अलावा हमने अभी बात की थी कि इसकी जो ज्योग्राफी है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है कि वहाँ पर ज्योग्राफी की वजह से जो ये पूरा Somnath का जो तट है और उसके आगे जो पूरा एरिया है अंटार्कटिका तक का, वहाँ पर कोई भी लैंडमास मौजूद नहीं है। तो इसको अगर आप मैप पर देखें तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये Somnath मंदिर यहाँ पर मौजूद है और यहाँ पर द्वारकानाथ मंदिर मौजूद है। अब आप इसको अगर मैप पर देखेंगे तो मैप पर आपको दिखाई देगा ये वाला इलाका जहाँ पर ये मंदिर मौजूद है और यहाँ से लेकर के पूरा अंत तक अगर आप अंटार्कटिका तक जाएंगे तो आपको कोई भी जमीन का टुकड़ा दिखाई नहीं देगा। इसकी सीधी रेखा में जमीन का कोई भी टुकड़ा मौजूद नहीं है। तो इसी लिहाज से इसकी जो ज्योग्राफी है, जो इसकी अवस्थिति है, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये भारतीय संस्कृति की एक विशेष बात है कि यहाँ पर आपको प्राचीन काल से ही तमाम जो है, तमाम जो साइंटिफिक चीजें हैं वो दिखाई दे जाती हैं। तो ये हमने इस पूरी वास्तुकला की बात कर ली है। अब अंत में इस पूरे टॉपिक से जुड़े एक प्रश्न पर भी चर्चा हो जाए। आज का जो हमारा प्रश्न है वो प्रीलिम्स का है और आपका प्रश्न है कि भारत में कुल कितने ज्योतिर्लिंगम मौजूद हैं। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 10, ऑप्शन बी 12, ऑप्शन सी 14 या फिर ऑप्शन डी 16। तो कमेंट बॉक्स में सवाल का जवाब देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।